Hello and welcome to all, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से SSG gurukul पर। सबके दिमाग में आ रहा होगा कि सर जो आज आप बताने वाले, सबसे पहला प्रश्न जो आज आप बता रहे हैं वो पहले क्यों नहीं बताया, सबसे पहला क्वेश्चन। तो इसका मैं आपको उत्तर दे देता हूं। कभी आपने सरकारी स्कूल में पढ़ा था, कभी भी सरकारी स्कूल या किसी स्कूल में पढ़ा हो, तो वहां पर टीचर कहता था कि हमारे यहाँ ट्यूशन लिया करो आके, और जितने भी विद्यार्थी स्कूल टीचर से ट्यूशन लेते थे, पेपर से पहले उनको कुछ क्वेश्चन बताए जाते थे, कुछ चीज़ें बताई जाती थी कि पढ़ लेना इसको, पढ़ के जाना, पढ़ के जाना, पढ़ के जाना। फिर पता चलता था कि वही क्वेश्चन धीमे धीमे आपके पेपर में आ रहे थे, है ना। लेकिन इसका इसका उस कहानी का हमारी इस कहानी से कोई संबंध नहीं है भाई, ठीक है ना। नहीं आप सोचो कि ऐसे ही है, ये सिर्फ एक एक्सपेक्टेड है, ये सिर्फ मैंने अज्यूम किया है। अजम्पशन आपके चैप्टर है ना अजम्पशन, तो बस मैंने एक अज्यूम किया है, उस अज्यूम में ही मैं आपको जो बताऊंगा उसको एक बार आपको देख लेना है। सबसे पहली बात, जो ग्राम विकास अधिकारी में आपके डेढ़ सौ प्रश्न आ रहे हैं, पचास क्वेश्चन रीजनिंग के, पचास क्वेश्चन हिंदी के और पचास क्वेश्चन आपके जीके जीएस के। तो इस बात को सुनकर आपको बड़ी हैरानी होगी, बहुत ही ज्यादा, कि अजम्पशन ये निकला है, मेरा एक्सपेक्टेशन ये निकला है कि एक एक चैप्टर से सबसे प्रश्न बना रहे हैं, कोई भी ऐसा चैप्टर ही नहीं छोड़ रहे हैं जिससे प्रश्न ना बना रहे हो। समझ रहे हो? अगर हम लोग हिंदी की बात करें तो मैंने लिखा, पहले लिखते लिखते फिर हम आगा गए, हमने कहा हटाओ, फिर मैंने लिखना बंद कर दिया, हमने कहा ऐसे ही बता देते हैं। तो जो मेरा सिर्फ एक अनुमान या आकलन है तो वो मैं आपको बता रहा हूं। तो देखिएगा जरा सा, अपठित गद्यांश के चार प्रश्न होंगे, पांच भी हो सकते हैं। अब ऐसा नहीं कि चार आ जाए तो फिर पता चला तुम हमारे खिलाफ केस कर दो जाके, सर आपने चार बोला था चार आए हैं। हो सकता है पांच भी आ जाए, छह भी आ जाए। चार प्रश्न। वर्णमाला और वर्तनी पांच से छह प्रश्न होंगे, और जो वर्तनी होगी वो प्रत्यय से संबंधित होगी। जो वर्तनी का शुद्धिकरण आपसे पेपर पूछा जाएगा लगभग, जैसे मेरा अज्यूम है कि वो प्रत्यय से संबंधित होगी। जैसे मधुर प्लस या बराबर माधुर्य, सुंदर प्लस या बराबर सौंदर्य, समाज प्लस एक बराबर सामाजिक, सांसारिक, वैज्ञानिक, विज्ञान प्लस एक बराबर वैज्ञानिक। समझे? तो वर्तनी प्रत्यय संबंधित होगी। एक क्वेश्चन प्रत्यय से आएगा आपका और एक क्वेश्चन उपसर्ग से आएगा, लगभग लगभग ऐसा अज्यूम किया गया है। ये सब अज्यूम है भाई, अज्यूम है, इसको बहुत ज्यादा दिल पे नहीं लेना है, अज्यूम हम कर रहे हैं।
तीन शब्द होते हैं, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द, योग रूढ़ शब्द। एक शब्द आएगा पहचानने के लिए, निम्न में से कौन सा योग ऋण है, निम्न में से कौन सा एक शब्द ऋण शब्द है। एक प्रश्न आएगा, एक प्रश्न देशज से और एक प्रश्न विदेशज से। कहेगा निम्न में से कौन सा देशज है और निम्न में से कौन सा विदेशज है। एक शब्द तत्सम से और एक शब्द तद्भव से। एक क्वेश्चन समास से, एक क्वेश्चन व्यंजन संधि से और एक क्वेश्चन विसर्ग संधि से। दूधन आचार बराबर दुराचार वाला जैसे ऐसा आता है, ठीक है। फिर इसके बाद संज्ञा से भाववाचक संज्ञा एक बार पढ़ के जाना है, है ना, कि भाववाचक संज्ञा किसके किससे ट्रांसफर हो सकती है और भाववाचक संज्ञा कौन सी है। सर्वनाम में जो मूल सर्वनाम आपके बताए गए हैं वो मूल सर्वनाम याद कर लीजिएगा। क्या, कौन, मैं, तू, आप, इनमें से कौन सा सर्वनाम है छांटना पड़ जाएगा। क्रिया की बात की जाए तो सकर्मक, अकर्मक और प्रेरणार्थक आपको पढ़ लेनी है। विशेषण विशेष में सिर्फ आपको ये पढ़ लेना है कि निम्न में से कौन सा विशेष है, और एक पढ़ लेना है जैसे कि विशेषण विशेष एक तो पहचान लेना, और दूसरा विशेषण में जो आपका परिमाणवाचक, गुणवाचक ये सब होते हैं इसको तो आप पहचान ही लेंगे। दो क्वेश्चन मुहावरे से, दो क्वेश्चन लोकोक्ति से, बराबर बराबर। कारक में आपको पढ़ना, अगर कंसंट्रेट करना है तो करण, संप्रदान, अधिकरण पे कंसंट्रेट कर लेना। वाक्यांश के लिए एक शब्द है, विलोम एक है, अनेकार्थी एक है, युग्म शब्द एक है, निपात एक है। निपात तो आप तुरंत ही कर लेंगे, जो बल देते हैं ही, भर, ऐसे वाला, मतलब एक लाइन याद कर लेंगे, निपात से एक क्वेश्चन आपका फ्री में मिल जाने वाला है, ऐसा कह सकते हैं। मुहावरे लोकोक्ति बहुत ज्यादा कठिन नहीं पढ़ के जाइएगा, नॉर्मल सा है, नॉर्मल सा कि बिल्कुल जुट जाए आज साले को पांच सौ मुहावरे लोकोक्ति याद कर लेंगे, जो आपको आते हैं वही आएंगे। एक क्वेश्चन वाक्य का प्रकार पूछेगा, सरल वाक्य को मिश्र वाक्य में बदलिए, कौन सा मिश्र वाक्य है, कौन सा सरल वाक्य है, ऐसे वाला, और एक वाक्य शुद्धि आएगी। वचन आपसे एक क्वेश्चन पूछेगा, यहाँ दो लिख दिए गए हैं, एक क्वेश्चन आपका वचन से है, एक आपका बहुवचन पूछेगा, इनमें से कौन सा बहुवचन है, या फिर एक, एक वाक्य देगा, कह देगा कि क्या वचन के हिसाब से अशुद्धि, वो भी वाक्य में आएगी, वो भी। लिंग एक बार स्त्रीलिंग पूछेगा, एक बार पुल्लिंग पूछेगा, एक एक क्वेश्चन। साहित्य से तीन प्रश्न है, बोलियों से देखा जाए तो भाषा बोली का एक प्रश्न है, पत्र लेखन इतना बिल्कुल गुड़ गुड़ के पढ़ रहे हो, एक अनुवाद आएगा, एक पत्र लेखन से एक क्वेश्चन आएगा, नहीं तो पत्र लेखन वो भी नहीं आने वाला है। रस छंद अलंकार अगर हम लोग यहाँ पर बात करें, बहुत चेचे चेचे कर रहे हो ना तुम लोग, रस छंद अलंकार की हम लोग बात करें तो मैक्सिमम दो प्रश्न है, और नहीं तो वो भी नहीं है, मैं तो यहाँ पर नहीं लिखा था, मैक्सिमम दो प्रश्न है या तो वो भी नहीं है, छंद तो नहीं है।
जहां तक। ये आपका हिंदी हो गया। काल और वाच्य में भाववाच्य होता, वाच्य आपको पांच मिनट का टॉपिक है, वाच्य पढ़ लेंगे, एक क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। और काल में आपको है ना, जो काल वाले क्वेश्चन हमने आपको करवाए हैं यूट्यूब पे पढ़ा, उसको देख लीजिएगा। एक क्वेश्चन काल का, एक क्वेश्चन वाच्य का है। पर्यायवाची बहुत गुड़ गुड़ के पढ़ रहे हो, एक प्रश्न है, तीन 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 करके आएगा। निम्न में से कौन सा पर्यायवाची किसका है, तीन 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 दिए रहेंगे, उसमें से एक छांट लेना है, अदरवाइज गलती होने वाला है ये क्वेश्चन, तो कठिन आ जाता है पर्यायवाची, क्योंकि ये हिंदी का हो गया। जीके जीएस की अगर हम लोग बात करें, जीके जीएस की बात करें, आधुनिक इतिहास, पेट में जो क्वेश्चन पूछे गए थे, पेट में जो टॉपिक थे, पेट में जो टॉपिक थे ना इतिहास के, बहुत ज़्यादा तो नहीं बताया मैं, मेरा अजम्पशन है मेरे बच्चे सिर्फ ये है, अगर मिल जाता है तो ये, अगर आपको पेपर ऐसा मिल जाता है तो ये मात्र एक संयोग होगा, इसका वास्तविक जीवन से मेरे कोई संबंध नहीं है। पेट में जो आपका इतिहास का सिलेबस है संपूर्ण वही है। भूगोल की बात की जाए, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। कॉन्सेप्चुअल जानते हो, मानसून वाला, थ्योरी या सिद्धांत वाले, निम्न में से कौन सी भूकंप की थ्योरी नहीं है, प्लेट विवर्तनिक थ्योरी इनमें से कौन सी क्या प्रूव करती है, ऐसा वाला जो प्रश्न आता है। निम्न में से कौन सा ब्लॉक पर्वत का उदाहरण है, ऐसा वाला, ठीक है। संविधान की बात करेंगे तो जितने भी क्वेश्चन आएंगे संविधान के वो सारे कर लेंगे आप, सभी प्रश्न कर लेंगे, ऐसा कोई प्रश्न नहीं होगा संविधान में जो आपको दिक्कत देगा। सारा प्रीवियस ईयर के पेपर में अगर आप कॉन्सेंट्रेट करेंगे, हाँ ये तो बताना भूल गए <laughs> ये बताना मैं भूल गया, हिंदी अगर आपको दिक्कत लगे करे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपने लगाए ना हिंदी के जो हमने आपको करवाए हैं, बस वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगा लीजिएगा, पचास में अड़तालीस आ जाएंगे प्रीवियस ईयर पेपर के। प्रीवियस ईयर पेपर से बस उसके ऑप्शन पर गौर करना, ऑप्शन पे भी गौर करना जो हमने आपको ऑप्शन से भी पढ़ाए हैं प्रीवियस ईयर के पेपर से। संविधान भी पूरा प्रीवियस ईयर के पेपर से ही आपका मिल जाएगा। तीसरा, अर्थव्यवस्था के नाम पर एक तो स्टैटिक वाला पार्ट है है ना, कि किसकी स्थापना कब हुई और कैसा क्या है, बैंक बैंक वाला जो स्थापना है, पंचवर्षीय फाइव ईयर प्लान जो है है ना। और यहाँ पर अगर आपको अर्थव्यवस्था पर फोकस करना है तो आपको सिर्फ और सिर्फ योजनाओं पर फोकस करना है, सिर्फ योजनाओं पर। यूपी स्पेशल के बात करा जाए तो योजना, यूपी स्पेशल पे भी सिर्फ और सिर्फ योजना, और यूपी स्पेशल के नाम पर जो इतिहास और भूगोल में क्वेश्चन आपसे बता रहे हैं उसमें यूपी वाला चीज़ें शामिल कर लेना। इतिहास और भूगोल में यूपी वाली चीज़ें शामिल कर लेना। इतिहास में आर्ट एंड कल्चर के दो प्रश्न के आसपास आएंगे, आर्ट एंड कल्चर के दो प्रश्न हैं और बाकी सारे आधुनिक इतिहास हैं। ठीक है, आधुनिक। साइंस में, साइंस में यूनिट है, इकाई, फिजिक्स वाली इकाई है, अम्ल क्षार है, और जीव विज्ञान में है ना ऊपर ऊपर से जो पढ़ के जा पाओ। ये जी साइंस में सात प्रश्न के आसपास अगर हैं तो सबसे ज्यादा आपके जीव विज्ञान के आसपास है। Current affair, current affair, current affairs की बात की जाए तो करंट अफेयर्स में खेल, खेल याद रखिएगा, खेल। दूसरा करंट अफेयर में ही आपकी योजनाएं भी आएंगी। यहाँ पर जो अर्थव्यवस्था में योजना लिखी हुई है, यहाँ पर इनका पुरानी वाली योजना पर बात करनी है, पुरानी वाली, जितनी पुरानी वाली योजना है, जो मनरेगा नरेगा वाली योजना है, उनको पुरानी वाली योजना। और यहाँ पर जब यूपी वाली पढ़िएगा तो यूपी वाली में नई योजना पढ़िएगा, यूपी वाली में नई योजना पढ़िएगा, यूपी वाली में नई योजना पढ़ कीजिएगा और केंद्र वाली पुरानी पढ़ के जाइएगा। करंट अफेयर में है ना अंतरराष्ट्रीय देखिएगा, अंतरराष्ट्रीय और प्रथम वाली, प्रथम कि ये विश्व की पहली खिलाड़ी है, ये विश्व के पहले व्यक्ति ऐसे हैं जो विश्व के भारत के या फिर पहले हैं, तो जो प्रथम प्रथम वाला है उसको एक बार देख कर जाइएगा। ठीक है, हंसो नहीं, कल से गेस्ट पेपर स्टार्ट करवाएंगे, उसमें कुछ बताऊंगा। वो हालांकि वो जो गेस्ट पेपर हैं वो हमने जो आपको मॉक टेस्ट दिया था ग्राम विकास अधिकारी का, वही गेस्ट पेपर कराएंगे, फिर उसी में इर्द गिर्द घुमाएंगे थोड़ा सा, तो उस पर कॉन्सेंट्रेट कीजिएगा तो ये सब चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगी उसमें। ठीक है, और क्या छूट रहा है? ठीक, यूपी स्पेशल बता दिया है, यूपी स्पेशल उसी हिस्ट्री ज्योग्राफी में ही मिला मिला के दे रहे हैं, है ना। कुशीनगर, गौतम बुद्ध, बुद्ध बौद्ध जैन ये सब पढ़ोगे ना तो उसी यूपी वाले पार्ट पे आएगा। एक जिला एक उत्पाद योजना वगैरह जो कब से शुरू की गई है, उसका ब्रांड एम्बेसडर कौन है, ये सारी चीज़ें, ये वाली बातें याद रखनी है आपको। ठीक है, इसके बाद इसके बाद कंप्यूटर की जो हमने आपको चार क्लासेस दी हैं, कंप्यूटर की जो आपको चार क्लासेस दी हैं, उसी चार क्लास में आपका पेपर आ जाएगा। इसी बहाने आप क्वेश्चन तो देखोगे, पढ़ोगे। एक एक प्रश्न के चक्कर में चाहे तो आप पढ़ लो कंप्यूटर, एक सॉरी दो प्रश्न हैं कंप्यूटर से, दो प्रश्न हैं, अब उसके चक्कर में आप चाहे पढ़ लो अलग बात है, लेकिन नॉर्मल से वो जो तुम लोग कर ले जाओगे, लेकिन वो चार क्लास देखोगे तो ज़्यादा अच्छा कर ले जाओगे। रीजनिंग की बात की जाए, इतनी ज़्यादा लेंदी आएगी रीजनिंग, इतनी ज़्यादा लेंदी आएगी, है ना। सॉल्व करने की अगर आपकी स्पीड अच्छी है, अगर सॉल्व करने की स्पीड अच्छी है तो भी मैक्सिमम टू मैक्सिमम आप, है ना, अड़तीस से चालीस प्रश्न बिल्कुल परफेक्ट करके आ पाएंगे, सही सही। मैं फिर बता रहा हूं आपको, अड़तीस से चालीस प्रश्न परफेक्ट करके आ पाएंगे, क्योंकि अगर आप रीजनिंग के चक्कर में लग गए तो मैं बता रहा हूं आपका कि रीजनिंग के चक्कर में अगर आपने पूरे क्वेश्चन करने की कोशिश करी तो फिर दग जाओगे, तो फिर या तो हिंदी खा जाओगे और या तो आप जी एस खा जाओगे। अभी मैं बताऊंगा टेक्निक क्या होगी। अड़तीस से चालीस, अगर आप चालीस तो हंड्रेड परसेंट सही करके आओगे, चालीस से ऊपर निकलने की कोशिश करोगे तो फिर टाइम कंज्यूम होगा आपका, ठीक है। जो आपको चैप्टर आते हैं, जो लॉजिकल रीजनिंग वाला पार्ट है, लॉजिकल रीजनिंग वाला जो पार्ट है, मैथमेटिकल रीजनिंग वाला जो पार्ट है, ग्राफ वाले क्वेश्चन कुछ हैं इसमें, है ना, और इसके बाद आकृति की गणना वाला जो प्रश्न है, ये वाले जो प्रश्न होंगे आकृति गणना, और ये वाले जो प्रश्न होंगे, ये सबके बस की बात नहीं होंगे ऐसे वाले, है ना। मैथमेटिकल रीजनिंग या अरिथमेटिकल रीजनिंग कह सकते हैं, ठीक है, क्योंकि जो लॉजिकल रीजनिंग और जो मैथमेटिकल रीजनिंग आएगी वो आप सोचेंगे ये आंसर हो सकता है, ये आंसर हो सकता है, लेकिन वहाँ पे गड़बड़ हो सकती हैं चीज़ें। तो ये देख लीजिएगा, यहाँ पर यही यही जो सात से आठ प्रश्न हैं, है ना, यही जो सात से आठ या कह सकते हैं नौ से दस प्रश्न जो ये हैं, बस इसी पर हमने इसको छोड़ दिया है। ये जो नौ से दस प्रश्न है ना, बस इसी को हमने छोड़ दिया है, इसी को हटा दिया जाए तो अड़तीस से चालीस प्रश्न आप आराम से कर ले जाएंगे। एनालॉजी कर लेंगे आराम से, ठीक है, कोडिंग डिकोडिंग वाली हो जाएगी, आकृति गणना गणना वाले वो जो क्वेश्चन होंगे थोड़ा सा टफ होंगे, अगर चाहोगे तो हो जाएगा। जैसे कह देगा कि बताइए कुछ ऐसे बहुत सारे अंक लिख दिया जाएगा, छः हैज़, है ना, ए सात आठ पाँच चार तीन डैश डैश करके फिर कह देगा कि इसमें कितने ऐसे सम अंक हैं, है ना, जिनके पहले, है ना, चिन्ह आया है, है ना, और बाद में विषम अंक आया है, है ना, तो ऐसे कितने सम हैं, फिर उनको जोड़ के उनका योगफल कितना होगा, ऐसे वाला जो प्रश्न है, ठीक है, ऐसे वाला। तो बता रहा हूँ ना, तो जब गिनोगे तो तुम्हें टाइम लगेगा।
ठीक है। तो रीजनिंग में मैं कुछ बताने वाला कुछ नहीं हूँ। रीजनिंग में जो आपको आता है वो नॉर्मल है, कैलेंडर नॉर्मल सा आएगा, क्लॉक क्लॉक पढ़ के जा रहे हो तो ठीक है, नहीं तो छोड़ भी सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, कैलेंडर नॉर्मल सा है। सिलॉग नॉर्मल सा है, ठीक है, कुछ कठिन नहीं होगा सिलॉग में, है ना। अजम्पशन वगैरह जो है वो नॉर्मल से हैं, नॉर्मल से अजम्पशन, आर्गूमेंट, है ना, एक एक प्रश्न है इसका, है ना, और बहुत ज़्यादा इस पर तर्क वितर्क, बस एक तरीका है जो आपके प्रिंस सर ने बताया होगा, उसको देख लीजिएगा, बाकी नॉर्मल लग जाएंगे। सिलॉग लॉग है ना आपके नॉर्मल से लग जाएंगे, बाकी अजम्पशन, आर्गूमेंट, है ना, जो ये पूर्व धारणा और ये सब होती है तो उसका बस तरीका आपको समझ लेना है, बाकी प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट आप जानते ही हैं। तो रीजनिंग विषय में ज़्यादा कुछ नहीं कहना है, ठीक है। कितना Safe Score हो पाएगा अजम्पशन के बाद, कितना Safe Score हो पाएगा, ठीक है। हिंदी में आपको लगभग लगभग पैंतालीस प्रश्न के आसपास करने हैं। हिंदी आसान है क्योंकि जो छूटेगा हिंदी में वो क्या क्या होने वाला है, वो आपका एक पर्यायवाची वाला जैसा है कुछ, ये हो जाएगा। अब छोड़िए ये सब इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं बता पाएंगे। पैंतालीस प्रश्न के आसपास हिंदी में, पैंतालीस से कम नहीं करके आने हैं, ठीक है। जीके जीएस में अगर आप पैंतीस प्रश्न भी कर लेते हैं तो काफ़ी है, और इसके बाद अड़तीस से या फिर बयालीस चालीस प्रश्न के आसपास इसमें देखा जाए, चालीस प्रश्न के आसपास तो रीजनिंग काफ़ी है। तो हिंदी में अगर आपने गच्चा किया तो फिर बच्चा दिक्कत हो जाएगी। और इसके बाद ये मैं मिनिमम बता रहा हूँ, ये मैं मिनिमम बता रहा हूँ, मिनिमम पेपर देकर आएंगे तो फिर वीडियो देखिएगा तो पता चलेगा। और ये है रीजनिंग। पिछले हिसाब पिछले पेपर से रीजनिंग सरल आएगी, इस बात का ध्यान रखिएगा, पिछले पेपर सरल आएगी, कट ऑफ अच्छा जाएगा। चालीस तीस सत्तर चालीस कितना हो गया, एक सौ दस, एक सौ दस और पाँच पाँच एक सौ बीस, एक सौ बीस प्रश्न। एक सौ पचास प्रश्नों में एक सौ पचास प्रश्नों में आपको एक सौ बीस प्रश्न लाने हैं, एक सौ बीस प्रश्न सही करने हैं यदि आपको फाइट में बने रहना है। ये मिनिमम बता दिया मैंने इसको, एक सौ बीस प्रश्न के आसपास आपको सही करना है, ठीक है। बाकी कल से गेस्ट पेपर स्टार्ट करवा रहा हूँ, उसमें जुड़ो। एक सुबह दस बजे है, एक शाम को पाँच बजे है। छः गेस्ट पेपर कराऊंगा, सब लोग मिलके करने की कोशिश करना, उसी के इर्द गिर्द आपको पेपर मिलने की कोशिश होगी। अदरवाइज जितना पेड बैच में पढ़ाया गया है उसको ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। Thank you, enjoy करिए, आग लगा देना, ठीक है। चलिए।
और मिलने ज़रूर आना यार, पेपर हो जाए तो, है ना। और जब पेपर अच्छा हो तो मिलने ज़रूर आना। जैसे अभी लेखपाल वाले बच्चों का फ़ोन आता है, सर आपकी कृपा से मेरा लेखपाल में हो जाएगा, मेरे बहुत अच्छे नंबर हैं। फॉरेस्ट गार्ड वालों का बच्चों का भी, भी फ़ोन आता है, है ना। लेकिन जितनी मेहनत हमने ग्राम विकास अधिकारी पर, जितनी मेहनत हमने आपको ग्राम विकास अधिकारी पर करी है, शायद ही किसी में करी हो, शायद ही। बहुत मेहनत करी ग्राम विकास अधिकारी के लिए आप लोग के लिए। तो तुम लोग को जरूर बुलाएंगे अपने स्टूडियो में, अपने पास डिनर किया जाएगा, ठीक है। Thank you.